राम राम किसान भाइयों, मेरा नाम रमन है। आप देख रहे हैं KHETI KI JAANKARI YouTube channel. इस चैनल के माध्यम से हमारी फसलों में इस्तेमाल हो रही दवाओं के बारे में जानकारी दी जाएगी। आज एक कीटनाशक के बारे में जानकारी देंगे जिसको हम अधिकतर अपनी सब्जी वर्गीय फसलों में प्रयोग में लेते हैं। इसका पूरा टेक्निकल है acephate 50% प्लस IMIDACLOPROD 1.8% SP. UPL company का ये lancergold के नाम से बहुत ही प्रसिद्ध है। आपके क्षेत्र में जिस भी अच्छी कंपनी की ये टेक्निकल दवा उपलब्ध हो, आप प्रयोग में ले सकते हैं। विभिन्न पैक साइज में बाज़ार में ये उपलब्ध है। अलग-अलग कंपनियां अलग-अलग व्यापारिक नाम से इस दवा को बेच रही हैं। इसका एक किलो का पैक लगभग आठ सौ रुपये का आता है। प्रति 15-16 लीटर वाली टंकी में इस दवा की प्रयोग मात्रा 35 ग्राम तक ले सकते हैं। इसका 100 ग्राम का पैकेट लगभग एक सौ दस रुपये का आता है। कीमतें आपके क्षेत्र में कम या ज़्यादा हो सकती हैं। आजकल दवाओं के रेट बहुत अधिक बढ़ चुके हैं। 100 ग्राम दवा तीन टंकी 15-16 लीटर वाली के लिए पर्याप्त है। इंडो स्विस केमिकल्स लिमिटेड का ये अंगार के नाम से आता है, जिसमें टेक्निकल acephate 50% प्लस IMIDACLOPROD 1.8% SP उपलब्ध है। इस कीटनाशक के प्रयोग से अधिकतर रस चूसने वाले कीटों के ऊपर पूर्ण नियंत्रण प्राप्त हो सकता है। कुछ खामियां भी हैं इस कीटनाशक में। अधिक तापमान होने पर यह दवा प्रयोग में लेने से कोई रिजल्ट नहीं मिलता। ये सुंडियों के ऊपर भी कोई रिजल्ट नहीं देती, सिर्फ रस चूसने वाले कीटों के ऊपर इसका प्रभाव रहता है। इस कीटनाशक का प्रयोग आप अधिकतर सब्जी वर्गीय फसलों में करते हैं। इसके अलावा खीरा, ककड़ी, खरबूजा, तरबूजा जैसी फसलों में भी प्रयोग में लिया जा सकता है। आम में और सिंगाड़े में भी इस दवा का प्रयोग हम लेते हैं। इस कीटनाशक दवा का प्रयोग अगर सही मात्रा में और सही समय पे किया जाए तो ये हमारी फसलों को 10 से 12 दिनों तक सुरक्षा प्रदान करती है। बारिश होने की स्थिति में दवा के छिड़काव के 2 घंटे बाद अगर बारिश होती है तो भी इस दवा का पूरा रिजल्ट रहता है। सब्जी वर्गीय फसलों में जब भी आप इस कीटनाशक दवा का प्रयोग करें तो सिलिकॉन बेस स्प्रेडर यानी कि चिपको का प्रयोग ज़रूर करें। चिपको का प्रयोग करने से इस दवा के रिजल्ट और अच्छे निकल के आते हैं। वीडियो देखने के बाद भी आपके मन में कोई सवाल या सुझाव हो तो आप कमेंट अवश्य करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।